कि यह बीड़ी एक इतना दीर आप आप में का नहीं जा सकता कोई ऐसा इलाका नहीं कोई ऐसा गाउ नहीं यहां अदिल्ली से जैपूर से आपको बतादो कुछ राथ के एमादाबाद से सुरज से, कोलकथा निक्तला से, देवगर से, कुटराखंड से आपको बतादो राँची से यहां पर आपको बतादो दूंका से यहां पर तारापुर से रक्षिने सौर काली मंदिर के पास से यहां पर कितने धूर धूर से लोग आए हैं अब ज़्या देख लिए duration कर मुझे दूर दूर से लोग बता रहे है इस यंग के बादे इस महा यंग के बादे में लेकिन अगर आप यंग में सरधा नहीं रखेंगे आप महा यंग में पमित्रता नहीं रखेंगे आप महा यंग में आस्था नहीं रखेंगे तो आप कहीं मुझ दिखाने के लाइक नहीं रहें आपका यम्ट आस्था सरधा पंपित्रता और त्याज से संपन होगार्प का vedere सिर्फ आप अच्छाइका रास्ता पक्रें रहे अप सच्षाइका रास्ता पक्रें आपने जो संकत्र किया है, आपने जो बचन दिया है, उसको आप विल्कुल बास्तों में सत्रता से विर्मार करते रहिए, इससे भी बड़ा बिलाल हो जाएगा, इससे भी बड़ा यग हो जाएगा, और आपका कर्यान हो जाएगा, आपके समाज का कर्यान हो जाएगा, कहीं क किसे परकार की दिकते और उस कुल नहीं होंगे। ये आपको सुचिना है, आपको दय करना है कि मैं कई अच्छा कारेखा सकता हूं। मैं कई समाज को कितना और जोड सकता हूं। आप यसने कर गरीबों के बारे में सुचें। अभी देखिए आपर कोफी करम सब बाटा गया अभी, अभी देखिए धोती बाटे गया, बहुत सारे गरीबों के बीच सारी बाटे गया है, छोड़े छोड़े बच्चे जो निर्धन हैं, उनके बीच में करम बाटे गया है, पढ़ने की समागली, लिखने की समागली की तर व्यक्ति खर्मान जी महलाज मंदित सबीती की और से यह सारा चीद यहां बाटा गया यहां पर आपको रुद्राख्ष की छोटे बड़े साइबर गार की माला माटे गए है लागा दार माटे जा रहा है उसके पास चाहत आपको बता ले दीपे कवच माटे जा रहा है और सब्सक्राइब कर दिया है उन लोगों ने करस उठाया देखे करस यातरा में कितना भीर था कितना जंध सेलाब हुना था चारों तरब देखने देखने जैसा द्रितय देखिए बंर्भावन द्रित थैंदी से ये करस यातरा आम को सातमीत्ता पमित्ता और यग्र और्रभ होने का संकित है आप दिख लिए इस कलस यात्रा में सभी लोगों ने भाग लिया यहाँ एक सिर्फ सिंगैले गाउपा रही इसमें दूर्दू से लोग भाग लिये हैं इसमें बिहावराज से महां के लोगों ने भी भाग लेने का कारी किया तो कलस यात्रा पूजा यग महायग केवर साथ मित्ता पवित्ता अच्छाई आस्था लिष्ठा तब त्यार और करता पे और संकर्प और वचन से होता है इसमें ध्वोंग पाखन अगर करेंगे कूट निती करेंगे चल करेंगे तो यग करता ही सफन नहीं होगा बनकी यग के आगे अगर आप वूट खसोट करेंगे तो आपका जीवन भी असरवन हो जाएगा आप करी के नहीं रहेंगे और यग अगर कोई सर्चाल गवरा और उसको अगर आप बाधा पहुचाने का पोर्शिस करेंगे सच्चे मान से अगर किश्वार भाव से अगर विरभ करा रहा है तो आप कहीं के नहीं रहेंगे समझ एक उसी दिन आप में अपने मिनास का मत्र बत्र काल रोटा को बेच दिया है इसलिए ऐसा कारे कमी न करें जिससे आपको च्छती उठाना पड़े या आपके समाज को च्छती उठाना पड़े आप बड़े नहीं है बड़ा आप भगवान है बड़ा आपका कारे है बड़ा आपका नाम है आपने दिखा दा बगवान से राम को समुद्र में राम राम लिख करके नल नील के द्वारा क्या किया गया था पत्थरों का पूल बनाया गया था आज की तरह कहीं पूल नहीं बन देते उस समझ भगवान में समुद्र से कई बार कहा कि हे समुद्र देओ हमारी प्रम प्रियात्मा हमारी जो अधांगनी है हमारी पत्नी उसको रावत जैसा दुलाचारी पापी उसको फरन करके ले गया है हे समुद्र देओ आप मुझे मान के समुद्र हमकार में भगवान को बार नहीं दे रहे थी लेकिन भगवान ने समुद्र पर जब प्रहार करना चाहा तो भगवान वहां समुद्र से वारता किया और समुद्र वहां परकट हो गया उसके पाशार भगवान ने वहाँ पर क्या किया पत्थरों से भगवान का नाम लिख करके पूल बनाए गया और भगवान सिरी राम लंका गया और उसके बाद वहाँ पर यूद हुआ और यूद होने के बाद भगवान रावन पर विजय प्राप किये और अपनी प्रम प्रि तो आपसे बड़ा आपका नाम है लेकिन नाम अच्छा होगा तब अगर नाम के साथ बरनावी होगा तो आपका तो किया कराया स्था मट्टी में लिल जाएगी इसलिए आप अच्छा कार करे अपने नाम को अच्छा बनाए यह कैसे बढ़ेगी अच्छे काम से होगा ना जब अच्छा कार करिएगा अच्छा अच्छा इत्लिहां सरचने वाला समाजी कार करिएगा कर लें कारी कार कीजिएगा तभी में नाम होगा ह आउ नां है कुछ नोग पाखिट इत्र कि नांचामा लेते हैं कुछ ओ अ कंदै खाम करा करके भी नाम क्कानब करते हैं लिखियो के रहें होगे आपका जीवन बड़कों में चलागे आप परवात हो ग deb blessings कुछ दिनों का झीमन है आपका मानों जीमन गरत का कर के एक इसको असफदा की ओर तुने जाने इसाप को क्या मैं सब्छलaws इसलिए अभर आप अच्छा बनना चाहते हैं सच्छा बना चाहते हैं तो यह यापके जीवद को निखार लाएगा और आपका कार्म ही आपके संसकार को दर्साता है वह यह हुआ कista करने से पहले कि चरितर मर्वाण लाई है कहीं है है कि हमाई चरितर महरां प्रत्र लाई है तो आप अपना चरितर कि एक बार अगर आप भगवान को पुकार नहीं कि ये भगवान तो बस भगवान आपके पास परकट हो जाए अगर एक बार आप दुख से द्रवित हो गए है रो रहे है तो आपके रोने से ही परले मचने लगे अगर आप खुशा है तो पूरा प्रकृति खुशी से चपन चालो तरप सुहना वाता मरण मंज़ा है ऐसा मनिये अब लेकिन आप ऐसा नहीं बनिये कि आपको बगवान के नियम अनुसारर चलना होगा अपके बनायोए नियम अनुसार नहीं चले है आप और बहगवान का जो नियम बनाया हुआ है उसके अनुसार ही सारा कारे करना पनेगा आप बहगवान से बने नहीं है बहगवान आपसे बने है बहगवान नहीं संसार को बनाया है आपने संसार को नहीं बनाया है संसार को भगवान में बन रहा है इसलिए हम सभी भगवान को जाने भगवान को समझे भगवान के नाना परकार के नाम है नाना परकार की भगवान के लिलाए है उन लिलाओं से समझे सीखे तब ही जीवन सफल होगा और कोई नी कारे आपका सखलता पूबक संपत जाएगा अब देखिए बहुत सारी गउं भी ऐसे होते हैं तोड़े मुहले ऐसे होते हैं जहां पर दो-तिन लोग होगे जो भाई-भाई को लड़ा देगा बाप-बेका को लड़ा देगा और बीच में अपना उन्यू सीधा करने के चकरने उसी जमील पर गिद्रिष्टी जमाय रखेगा किसी जिए बेक्ति को तो देखते हैं किसी करने आप भी गिद्रिष्टी जमाय रखते हैं ऐसा भी होता है तो यह तरह की पापाचार का नियती ना रखे नियत ना रखे अपने मन में अन्या था इसका अंजाम तो आपको भुगत ना पर सकता है और भुगतते भी है क्या दसा होता है आपके ना देखिए अगर अच्छा कारे करेंगे तो आपको समाल बिलेगा अगर आप गलत कारेंगे तो आपको अपमाद मिलेगा आप कई के नहीं रहेगी कोई नहीं पूछेगा आपको भी आप इस अंसार में करणकित हो जाएगे जीने के योगे नहीं रहेगे आपके माता पीता का भी नाम बननाम हो जाएगा आपके गाउं सलाज का भी नाम आपके गरत कारे से बत्ताम हो जाएंगे इसलिए अच्छा कारे करिए अब देखिए आपने देखा होगा बहुत सारे बच्चे I.S. I.P.S. बन जाते हैं और बन भी रहे हैं और बहुत सारे बच्चे तयारी कर रहे हैं तो उनके नाम से देखो ना यह राजू फ़लाने गाउं का है यह डिल्म बन गए यह परमोद फ़लाने गाउं के एस्पी बन गए है यह रंजन फ़लाने गाउं के लिए डिएस्पी बन गए है यह भविस फ़लाने गाउं के लिए यह देखिए आई ही बन गए है तो इसके किसका दाग हुआ आपके नाम के साथ आपके माताबीता का नाम आपके गाउं का नाम आपके जिला का और आपके राज का नाम भी सम्मान से सम्मानित हो गया लेडी लला राशा चोरी में पखरे गए यह बदाने का में तो यह अब अब बताईए भाई आपको तो कानून पहले नहीं चोड़ेगा कानून आप पर बहुत करवाई कर देगा उसके बाद इस वर भी आपको नहीं चोड़ेगे चुकि आपके करनी का फ़ल तो दिन्ना है को आपने देखा होगा इस संसार में जो जैसा करता है वह साथ होगता आपके आसपास तरह जोगी घटना है घटे रहते कभी आप देखते हैं कि पीसी से वित बत बात करके आए और तुलक पता चलता है को उसकी मृत्तू होगा है कभी कभी आप देखते हैं कि कुल वेटी रास्ते से बुझल राख उसका अप चल रहे और पता चलता ही जाओ उसका टेको आपके नहीं है कब गविया देखते हैं कि आप इसके साथ भूजन ढरन करके आए हैं कभी कविया आप डेखते हैं आप जिसके साथ भोजं दुरन करके आया हैं और पता चलता है कि आप वो मढगा है कभी कभी आप आपको पता चलता है कि भाई अभी मैं ट्रेणों में सफर करके आया हूँ जब बिधी विठान आपके हाथ में नहीं है तो आप मालिक और बर्वान कैसे हो सकते हैं आप सब कुछ कैसे हो सकते हैं, जब सूरी को आप चमका नहीं सकते हैं, जब सूरी को आप पस्त अउद्य नहीं करा सकते हैं, जब आप आंधी पानी नरोग सकते हैं, आंधी पानी ला सकते हैं, जब आप बारिस नहीं करा सकते हैं, और बारिस रोग नहीं सकते हैं, जब आप आप हमारी के बारे पूरी जंकारी नहीं दे सकते हैं, कि कैसे आया कैसे जाएगा, तो आप बर्वान और ताकतवर और हंकारी और धोनी पाखर्णी आप से बना दूसरा कौन हो सकता है, हंकारी चाप्रूस, इसलिए ऐसे लोगों से बचिये, जो खुद का इतिहास बुगोर नहीं जानता, जो खुद का मुद मविस्वार दमान नहीं जानता, सूज कैसे चमकते हैं, चंडर कैसे दमकते हैं, ये वातावनन कैसे चमता है, पवंद्यो कौन है, हम कौन है, आप कौन है, इस संसार गुद्पती कैसे हुए, इस्वर कौन है, सिव कौन है, जुन का कौन ह आप लिफ क्या को तो क्या है या चार्ज हो रहा है तो पुछ आप जानते रही है आपको खुद के बारे में ऑम्राइज उपकर बीडिया वी किन कि ग्ञान का जो ज्ञान है नहीं ज्ञान क hinter पहले इसकी जंकारी आप now आप घ्नी है या ज्याद है पहले इसके बारे में आप जंकारी पराप्त कर लिए तभी आ चार कदम आगे पर पाने के चक्र में आख पीछे और करी नहीं रएगं कभी अच्छे कारी आप बैठर करेंगे तो आपके पास कुछ दही बैठेगा. कुछ लोग दो-तिर लोग सरख पड़ रहेगे. और वहीं से आपको आपका मिंता करेंगे. चाप लुषी करेंगे. अगर आप कहेंगे कि भाई आप सरख पर नहीं रहां जाओगे. तो आप पर वो कि दृष्टी की तरफ ताके थे ऐसा देखेंगे कि जैसे वो आपको भस्म कर देना चाहते हैं भस्मा सूर खुद के कलनी के कारणी भस्म हो गया मा जो उसे बड़ा बनना चाहा था बर्दान भी प्राप्त किया उनी से और उनी को आँख दिखाने लगा था बस भो गया तो ऐसे लोग भी है तो अगर इस परकार की अगर मैठक है आप कर नहीं अगर आप कोई अच्छा सुजाओ किसी को दे रहे अगर आप कहीं पर कोई अच्छा कारे करने चले है तो आपको आपके बास नहीं आएंगे दूर से ही आप पर हो तल्वाज भी जाएगे शुरी महाकाल जी अनन्द दिपक जी महराच और मंदिर कमेटी और यग्या कमेटी और तमाम भक्तगनों के सायोग से सिंगेला मोतिपूर मजफरपूर बिहार में संसार कल्यान में शुरी शुरी एक हजार आठ रुद्र महायग्या और कल्यान कारी अम्रत में दिव्या परवक्चन का आयोचन होगा जिसका परसारन आप लाइफ तेज चैनल पर सुबाद देख पाएंगे आप संपर कर सकते हैं 99348117559471204794 पर लाइफ तेज चैनल पर यह कार्यकरम आप देखकर लाब ले सकते हैं